तो गाइस यार ये सुपर फास्ट वन टैप क्या है? क्या यहाँ पे हम लोग आसमान में उड़ते उड़ते बंदे को वन टैप मारेंगे, या हम लोग पानी के ऊपर से जाते जाते बंदे को वन टैप मारेंगे, या हम लोग सुपरमैन की तरह सुपर फास्ट स्पीड में जाके बंदे को वन टैप मारेंगे? तो यार सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि सुपर फास्ट वन टैप का मतलब क्या है। देखो भाई वन टैप हम लोग बहुत तरीके से मार सकते हैं, जैसे नूब वॉक करके हम लोग वन टैप मार सकते, कवर लेके वन टैप मार सकते, फ्री स्टाइल वन टैप मार सकते, या फिर हम लोग स्टील खड़ा होके वन टैप मार सकते। लेकिन ये सुपर फास्ट वन टैप क्या है कि यहाँ पे आपको रनिंग मूवमेंट पे रहना है, मतलब स्पीड में रहना है, और उसके बाद आपको यहाँ पे वन टैप मारना है। तो अब देखो यार ये सुपर फास्ट वन टैप का एडवांटेज क्या है, मतलब क्यों हम लोग ये super fast one tap use करें। देखो अगर आप लोग सोलो वर्सेस डुओ खेल रहे हो, या फिर डुओ वर्सेस डुओ खेल रहे हो, या फिर सोलो वर्सेस स्क्वाड खेल रहे हो, या फिर स्क्वाड वर्सेस स्क्वाड खेल रहे हो, तो वहाँ पे अगर आप लोग नॉर्मल वन टैप मारने की कोशिश करोगे तो वहाँ पे क्या होगा, सबसे पहली बात तो यार आप लोग एक स्क्वाड को वाइप आउट नहीं कर सकते। दूसरी बात आपका वन टैप वहाँ पे लगने का चांसेस भी बहुत ज़्यादा कम रहता है। अब देखो अगर आप लोग लॉन्ग रेंज में किसी एनिमी के साथ फाइट कर रहे हो, वहाँ पे वन टैप मारने की कोशिश कर रहे हो, तो आप लोग वहाँ पे नॉर्मल कोई भी वन टैप यूज़ कर सकते हो। लेकिन जब भी आप लोग शॉर्ट रेंज फाइट कर रहे हो तो वहाँ पे आपको super fast one tap use करना है, तभी आप लोग एक स्क्वाड को वाइप आउट कर सकते हो। और देखो super fast one tap use करने का एक और एडवांटेज है जो कि है, अगर आप लोग super fast one tap use करोगे तो वहाँ पे आपका स्पीड इतना ज़्यादा रहेगा कि जो एनिमी है एनिमी आपको डैमेज नहीं दे पाएगा। तो अगर आपका वन टैप नहीं भी लगता है तो आप लोग दूसरी बार ट्राई कर सकते हो, और दूसरी बार भी अगर आपका वन टैप नहीं लगा तो आप लोग तीसरी बार ट्राई कर सकते हो, मतलब ऐसे करके ट्राई कर सकते हो। एनिमी जो है एनिमी आपको बहुत ही कम डैमेज दे पाएगा जब आप लोग super fast one tap use करोगे। और देखो यार अगर आप लोग सुपर फास्ट वन टैप सीख जाओगे बहुत ही आराम से तो, तो आप लोग एक स्क्वाड को वाइप आउट कर सकते हो बहुत ही ईजिली।
क्या पढ़ाई में आपको आते हैं डाउट्स? तो पांच सेकंड्स में डाउटनट के साथ करो उन्हें आउट। बस अपने सवाल की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। फिर चाहे आपका सवाल फिजिक्स, केमिस्ट्री, Maths, Biology का हो, CBSE, UP, Bihar, मध्य प्रदेश या अन्य State Boards का हो, यहां तक कि कक्षा छह से बारहवीं, आईआईटी, जेईई और नीट का सवाल हो, सभी सवालों के वीडियो सोल्यूशन बस पांच सेकंड में आपको मिलेंगे डाउटनट ऐप पर। इसके साथ ही डाउटनट पर चल रही है इंडिया की number one daily online video classes, वो भी इंग्लिश और हिंदी मीडियम में, जहां पूरा कोर्स पढ़ाया जा रहा है। तो आज ही जाकर इन कोर्सेज का हिस्सा बनिए और डाउटनट ऐप इंस्टॉल कीजिए।
तो गाइस देखो यार सुपर फास्ट वन टैप मारने का जो ट्यूटोरियल है सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले कैरेक्टर एबिलिटी की बात करते हैं। देखो यार आप लोग चाहे कोई भी कैरेक्टर यूज़ कर रहे हो, आलोक यूज़ कर रहे हो, क्रोनो यूज़ कर रहे हो, के कैरेक्टर यूज़ कर रहे हो, कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। आपको कैरेक्टर स्किल में, एबिलिटी में आपको केली की एबिलिटी और आपको जोसेफ की एबिलिटी ज़रूर यूज़ करना है। हाँ भाई अगर आप लोग कैरेक्टर स्किल में ये दो एबिलिटी यूज़ नहीं करोगे तो आप लोग सुपर फास्ट वन टैप नहीं मार सकते। अब देखो अगर आपके पास जोसेफ कैरेक्टर नहीं है तो आप लोग केली यूज़ करें। केली तो यार सबके पास ही होगा भाई, गोल्ड से खरीद सकते हो आप लोग केली कैरेक्टर, ठीक है ना। तो केली कैरेक्टर आपको मस्ट यूज़ करना है। और अगर आपके पास अलोक या फिर क्रोनो कैरेक्टर है तो वहाँ पे आप लोग केली और जोसेफ यूज़ करना, तो वहाँ पे और भी बेहतरीन तरीके से आप लोग सुपर फास्ट वन टैप मार सकते हो। तो अभी बात करते हैं हमारे सेंसिटिविटी की। देखो यार जनरल सेंसिटिविटी को तो भाई आंख नाक बंद करके आप लोग जनरल सेंसिटिविटी को बिल्कुल हंड्रेड रख दे। और देखो जिनके पास एक जीबी से लेके चार जीबी तक रैम के डिवाइस है तो वो लोग रेड डॉट के सेंसिटिविटी को 80 रखे, और जिनके पास छः जीबी से बारह जीबी रैम तक के डिवाइस है तो वो लोग रेड डॉट के सेंसिटिविटी को 60 रखे। बस भाई इतना सा ही आपको काम करना है और कुछ भी नहीं। तो अभी आते हैं हमारे मेन पॉइंट पे जो कि आपको करना है। देखो आपको सबसे पहले तो रनिंग मूवमेंट पे रहना है। भाई एक चीज़ आप लोग हमेशा याद रखें, सुपर फास्ट वन टैप मारने के लिए आपको हमेशा रनिंग मूवमेंट पे रहना है। ऐसा नहीं है कि आप लोग रुक जा रहे हो या फिर नूब वॉक कर रहे हो या फिर स्टील खड़े हो या फिर कवर लेके खड़े हो, तो भाई ऐसे गलती आपको नहीं करना है। आपको स्प्रिंटिंग बटन को प्रेस करके सबसे पहले आपको अपने कैरेक्टर को रनिंग मूवमेंट पे लाना है, ठीक है ना। तो ये है हमारा सबसे पहला स्टेप। अब देखो दूसरे स्टेप में आपको क्या करना है। अब देखो हमारा जो दूसरा स्टेप है यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जैसे ही एनिमी दिख जाता है तो वहां पे आपको गन स्विच बटन को प्रेस करना है और उसके बाद आपको यहाँ पे जंप बटन को प्रेस करना है। हाँ भाई फिर से एक बार सुन लो, जैसे ही आपको एनिमी दिख जाए, आपको एनिमी का पता लग जाए तो आपको वहां पे गन स्विच बटन को प्रेस करना है और उसके साथ साथ आपको जंप बटन को प्रेस करना है। अब देखो आपका कैरेक्टर अभी हवा में आ चुका है। अब देखो थर्ड स्टेप में आपको क्या करना है कि जैसे ही आपका एम बिल्कुल सेट हो जाता है, मतलब आप लोग व्हाइट एम करके एनिमी को वन टाइम मारना चाहते हो या फिर रेड एम करके वन टाइम मारना चाहते हो, वो एनिमी के पोजीशन के ऊपर डिपेंड करता है आप लोग जैसे करके वन टाइम मारना चाहते हो। तो यहाँ पे मैं एम को व्हाइट करके वन टाइम मारना चाहता था, जिसके वजह से मेरा एम यहाँ पे जैसे ही व्हाइट हुआ तो उसके बाद मतलब हमारा फोर्थ स्टेप में हमने यहाँ पे क्या किया कि यहाँ पे मैं फायर बटन को ऊपर की ओर ड्रैग कर दिया, तो मेरा जो एम है, मेरा एम है एकदम एनिमी के हेड में जाके चिपक चुका है और एकदम रनिंग शॉट पे मेरा यहाँ पे वन टैप लग गया। मतलब भाई इसको ही हम लोग सुपर फास्ट वन टैप बोलते हैं, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। अब देखो ये चीज़ आप लोग सिर्फ शॉटगन में ही कर सकते हो, ऐसा नहीं है, जितने भी वन टैप है हर एक वन टैप के गन में आप लोग ये चीज़ कर सकते हो। तो यार सुपर फास्ट वन टैप मारने का ट्यूटोरियल जो है मैं आपको एक और बार समझा देता हूँ। देखो सबसे पहले आपको स्प्रिंटिंग बटन को प्रेस करके अपने कैरेक्टर को रनिंग मूवमेंट पे लाना है। जब आप लोग वन टैप मारने की कोशिश कर रहे हो, कैरेक्टर को रनिंग मूवमेंट पे लाना ही है, वरना आपका ये ट्रिक वर्क नहीं करेगा। अब देखो सेकंड स्टेप में आपको क्या करना है, आपको गन स्विच करना है और उसके साथ साथ आपको जंप करना है। थर्ड स्टेप में आपको क्या करना है, आपको एम को सेट कर लेना है, आप लोग जैसे वन टाइम मारना चाहते हो। और उसके बाद जैसे आपका एम सेट हो जाता है, आपका कैरेक्टर हवा में रहता है, तो उसी मोमेंट पे आपको फायर बटन को ऊपर की ओर ड्रैग कर देना है। तो आपका जो सुपर फास्ट वन टैप है, आपका सुपर फास्ट वन टैप लग जाएगा बहुत ही आसानी से। और उसी मोमेंट पे आप लोग दूसरे एनिमी को भी मार सकते हो।
लेकिन यहाँ पे सिर्फ एक ही एनिमी था, जिसकी वजह से मैंने यहाँ पे एक ही एनिमी को मारा। तो अगर आपके पास और एनिमी है तो आप लोग ऐसे करके ही और भी एनिमी को वन टाइम मार सकते हो बहुत ही ईजिली। अब देखो मैं आपको एक और वीडियो क्लिप दिखा देता हूँ, वरना आप लोग बोलोगे कि भाई यार एक ही वीडियो क्लिप दिखा के हर कुछ समझा रहे हैं, ठीक है ना। तो मैं आपको एक और वीडियो क्लिप दिखा देता हूँ। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे मेरे हाथ में एम फाइव हंड्रेड है। तो यहाँ पे मैं वही सेम ट्रिक का यूज़ कर रहा हूँ, रनिंग मूवमेंट पे हूँ, मतलब कैरेक्टर को यहाँ पे रनिंग मूवमेंट पे रखा हूँ। और उसके बाद जैसे ही मुझे यहाँ पे एनिमी दिख गया, यहाँ पे मैंने गन स्विच किया, जंप किया और फायर किया। तो उसी मोमेंट पे मेरा जो वन टैप है, मेरा वन टैप लग गया। अब देखो मेरा वन टैप लगने के बाद यहाँ पे मैं स्टील नहीं रुका, मैं यहाँ पे मूवमेंट करता रहा, मतलब मेरे कैरेक्टर को यहाँ पे बिल्कुल स्टील खड़ा नहीं होने दिया। जिस मोमेंट पे मैंने एनिमी को मारा था तो उसी मोमेंट का यूज़ करके मैं यहाँ से भाग के चला गया। तो इसका जो पार्टनर है, इसका पार्टनर मुझे नहीं मार पाया। भाई यार यही चीज़ इतनी देर से मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर आप लोग ऐसे सुपर फास्ट वन टाइम मारना सीख जाओगे तो आप लोग बहुत सारे एनिमी को डॉज कर सकते, मतलब एक स्क्वाड के अंदर जाके आप लोग पूरा स्क्वाड को वाइप आउट कर सकते हो। अब देखो एक और वीडियो क्लिप दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे भी आप लोग देखो कि मेरे हाथ में डेजर्ट ईगल था, तो यहाँ पे मेरा कैरेक्टर रनिंग मूवमेंट पे था। तो जैसे ही यहाँ पे मुझे एनिमी दिख गया, मैंने यहाँ पे गन स्विच किया, जंप किया और वन टैप जैसे ही मारा। और देखो यार जैसे ही मेरा वन टैप यहाँ पे वर्क करा तो उसी मोमेंट के जरिए से मैं यहाँ से भाग के चला गया, ठीक है ना। तो ऐसे करके आपको super fast one tap practice करना है। और अगर आप लोग एक बार इसमें माहिर हो गए ना तो भाई समझ लो आप लोग कस्टम में जाके एक स्क्वाड को अकेले ही पूरा वाइप आउट कर सकते हो। तो गाइस यार आज का वीडियो बस इतना ही था। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दो, दोस्तों के साथ शेयर कर दो, और चैनल पे पहली बार आए हो तो भाई सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और देखो यार पढ़ाई लिखाई भी थोड़ा सा कर लिया करो, इसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगा डाउननट ऐप की, तो लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, जाओ डिस्क्रिप्शन से एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लो। फिलहाल के लिए चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।